नमस्कार दोस्तों, आपका VIMLA DEVI यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे धनवंतरी पूजन विधान या धन त्रयोदशी। कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी धन त्रयोदशी अर्थात धनतेरस के रूप में मनाई जाती है। यह दीपावली के आने की शुभ सूचना है। इस दिन धन्वंतरी के पूजन का विधान है। कहते हैं कि इस दिन धन्वंतरी वैद्य समुद्र से अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे, इसलिए धनतेरस को धन्वंतरी जयंती भी कहा जाता है। इस दिन घर के टूटे फूटे पुराने बर्तनों के बदले नए बर्तन खरीदने का विधान है। चांदी के बर्तन खरीदना भी इसमें अत्यधिक शुभ माना जाता है। इस दिन वैदिक देवता यमराज को भी पूजित किया जाता है। यम के लिए आटे का दीपक बनाकर घर के द्वार पर रखा जाता है। रात्रि को स्त्रियां दीपक में तेल डालकर चार बत्तियां जलाती है। जल, रोली, चावल, गुड़ और फूल आदि नैवेद्य सहित दीपक जलाकर यम का पूजन करती है। कहते कि है कि इस दिन हलजुती मिट्टी को दूध में भिगोकर उसमें सेमर की शाखा डालकर तीन बार अपने शरीर पर फेरने तथा कुमकुम लगाना चाहिए। साथ ही तुला राशि के सूर्य में चतुर्दशी व अमावस्या की संध्या को जलती लकड़ी की मशाल से पितरों का मार्ग प्रशस्त करना चाहिए। आपको धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।